हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे English NCERT class seventh का chapter two bringing up kari. ये जो करी है ये एक एलिफेंट है और इसके बारे में ही पूरी स्टोरी है। Kari the elephant was five months old when he was given to me to take care of. तो ये राइटर बताते हैं कि करी जो है वो एक एलिफेंट है, एक हाथी है और वो मुझको दिया गया था जब वो हाथी पाँच मंथ्स का था, पाँच महीने का था और मैं उसका ख्याल रखता था। मैं उस समय नौ साल का था और मैं उसकी बैक तक, उसकी कमर तक ही पहुँच पाता था। अगर मैं टिप टो पे खड़ा होता था, टिप टो मतलब अपने जो अंगूठा होता है, अंगूठे की उंगली पर उचक के खड़ा होना, जब वो ऐसे करके खड़े होते थे राइटर, तभी उसके बैक तक वो पहुँच पाते थे। He seemed to remain that high for nearly two years. और राइटर को ऐसा लगता है कि वो जो करी था, उनका एलिफेंट, वो लगभग दो साल तक इतना ही बड़ा था। We grew together. That is probably why I never found out just how tall he was. वो बताते हैं कि करी और राइटर दोनों एक साथ ही बड़े हुए, इसलिए उनको कभी भी नहीं समझ में आया कि वो कितने, उनका करी जो था एलिफेंट, वो कितना टॉल था जब उनको वो मिला था। He lived in a pavilion under a thatched roof which rested on three stumps so that it could not fall in when Kari bumped against the pole as he moved about. तो जो करी था वो रहता था एक पवेलियन में। पवेलियन मतलब एक एरिया, जैसे कि वो होता है ग्राउंड होता है, आप क्रिकेट मैच का कहते हैं कि ये पवेलियन में बैठे हुए हैं, ऐसी एक एरिया के लिए यूज़ किया जाता है पवेलियन। थैचेट का मतलब होता है जो जैसे कि फूस से बनी हुई चीज़ होती है ना, रूफ जो जिसमें घास फूस से बनी हुई जो छत होती है वो थैचेट होती है। स्टम्प तो होते हैं लंबे लंबे डंडे, तो वो ऐसे ही जगह पे रहता था करी, और वो जो स्टम्प्स थे वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे क्योंकि अगर करी उस पर झटका भी मारे, बम्प भी करे उन पर, तो वो उस पर ना गिरे। One of the first things Kari did was to save the life of a boy. सबसे पहली चीज़ ये थी जो करी ने करी थी वो थी एक बच्चे की जान बचाना। Kari did not eat much but he nevertheless needed forty pounds of twigs a day to chew and play with. Kari वैसे तो ज़्यादा नहीं खाता था, मगर उसको 40 पाउंड्स ऑफ ट्विग्स मतलब नई नई टहनियाँ, जो यंग सी टहनियाँ होती हैं, सॉफ्ट सी होती हैं थोड़ी, ऐसी उसको टहनियाँ चाहिए होती थी चबाने के लिए और कुछ खेलने के लिए। Every day I used to take him to the river in the morning for his bath. और मैं हर सुबह उसको लेके जाता लेके जाता था नदी के पास नहलाने के लिए। He would lie down on the sand bank when I rubbed him with the clean sand of the river for an hour. और वो करी जो था वो सैंड के जो मतलब नदी के जो किराना होता है वहाँ पर लेट जाता था और राइटर उसको रब करते थे लगभग एक घंटे तक सैंड से। After that he would lie in the water for a long time. और उसके बाद करी जो था वो लेट जाता था लगभग एक घंटे के लिए पानी में। आफ्टर दैट ही वुड, हाँ ये वाला हो गया। और coming out his skin would be shining like ebony. और जब वो वापस बाहर निकलता था पानी में से तो उसकी जो स्किन होती थी वो बहुत ज़्यादा चमक रही होती थी, जैसे कि ईबोनी चमकता है। ईबोनी एक पेड़ होता है जो कि रेन फॉरेस्ट का पेड़ होता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है ना, ऐसी जगह का पेड़ होता है ebony.
एंड he would squeal मतलब वो बहुत ज़्यादा चिल्लाता था और मतलब ट्रम्पेट तेज़ तेज़ आवाज़ें करता था खुशी से जब उसके ऊपर से पानी गिरता था। Then I would take him by the ear because it is the easiest way to lead an elephant. फिर जो राइटर थे वो उनका कान पकड़ के, करी का कान पकड़ के आगे उसको ले जाते थे क्योंकि ये सबसे ज़्यादा आसान तरीका होता है किसी एलिफेंट को अपने साथ आगे बढ़ाने के लिए। And leave him on the edge of the jungle while I went into the forest to get some luscious twigs for his dinner. और मैं उसको जंगल के पास में ले जाता था और वहाँ पे छोड़ देता था और वहाँ पर से मैं लेके आता था बहुत ही टेस्टी ट्विग्स। लस्कीशियस का मतलब होता है टेस्टी, डिलीशियस, और ट्विग्स का मतलब टहनियाँ होता है, तो टेस्टी टेस्टी टहनियाँ मैं करी के लिए लेके आता था जो वो रात के खाने में खा सके। One has to have a very sharp hatchet to cut down these twigs. और किसी को अगर इन ट्विग्स को काटना है तो उसके पास बहुत ही शार्प, बहुत ही पैनी कुल्हाड़ी होनी चाहिए। हैचेट होता है एक टाइप की एक्स होती है, छोटी सी एक्स, छोटी सी आप जिससे किसी चीज़ को काट सकते हैं, वो होनी चाहिए अगर आपको ट्विग्स को काटना है। और लगभग हाफ एन आवर से ज़्यादा उसको लग जाता था उस जो ट्विग्स होती थी उसको काटने में। और क्योंकि वो आपस में कैसा मल्टीलेटेड होती है, मतलब थोड़ी सही होती हैं, थोड़ी ख़राब होती हैं, और अगर ज़रा सी भी ख़राब होती है ना तो एलिफेंट जो होता है ऐसे ट्विग्स को टच भी नहीं करता, उसको एकदम सही और फ्रेश ट्विग्स चाहिए होती हैं। It was not an easy job to get twigs and saplings for Kari. और ये बिल्कुल भी आसान काम नहीं होता था करी के लिए ट्विग्स और सैपलिंग लाना। सैपलिंग का मतलब होता है छोटे छोटे से पौधे। I had to climb all kind of trees to get the most delicate and tender twigs. Writer को चढ़ने पड़ते थे बहुत सारे पेड़ ताकि वो बहुत ही अच्छी सी ट्विग्स ला पाए करी के लिए। And as he was very fond of young branches of banyan tree which grows like a cathedral of leaves and branches. और करी को बहुत ज़्यादा पसंद थी जो यंग ब्रांचेस होती हैं, मतलब बिल्कुल नई नई उगी हुई ब्रांचेस होती है बनियन ट्री की, वो बहुत ज़्यादा पसंद थी करी को। I was gathering some one day one spring day in March. और एक बार मैं मार्च के दिन था तो मैं उनको गैदर कर रहा था, तो तभी मैंने करी की आवाज़ सुनी बहुत तेज़ी से, थोड़ी सी दूरी पर वो मतलब बुला रहा था मुझे। और as he was still young the call was more like that of a baby than an elephant. और अभी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा छोटा था तो उसकी आवाज़ ऐसी आई थी जैसे किसी बच्चे की आवाज़ हो बजाय कि किसी हाथी की आवाज़ की। I thought somebody was hurting him. मुझे लगा कि कोई उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है और मैं ट्री से उतरा और फटाफट जो फॉरेस्ट के किनारे पर करी को छोड़ के आया था वहाँ पर मैं भागा। मैंने हर तरफ देख लिया मगर मुझे करी कहीं भी नहीं मिला। फिर मैं पानी के पास गया और मैंने देखा कि कोई एक ब्लैक ब्लैक सी चीज़ है जो पानी के सरफेस के ऊपर की तरफ आ रही है। तो फिर मैंने पहचान लिया कि वो जो है ट्रंक है एलिफेंट का, मतलब जो एलिफेंट की जो सूंड होती है और एलिफेंट का जो एक पार्ट होता है वो उसको दिख रहा था पानी में।
I thought he was drowning उस और राइटर को लगा जो करी है वो डूब रहा है। ड्रॉन का मतलब होता है डूबना। तो राइटर को लगा कि जो करी है वो डूब रहा है। और I was helpless because I could not jump into the water and save the four hundred pounds of him और मैं बहुत ज़्यादा हेल्पलेस असहाय महसूस कर रहा था क्योंकि मैं इतने भारी जो लगभग 400 पाउंड का एक जो एलिफेंट है उससे बहुत ही बड़ा है, वो उसको नहीं निकाल पाएगा, वो ऐसा सोच रहा था। मगर तभी मैंने क्या देखा कि but I saw his back rise above the water and the movement he caught my eye he began to trumpet and struggle up to the shore और फिर उसने जैसे ही मुझे देखा, वो थोड़ी सी आवाज़ें निकालने लगा और मतलब कोशिश करने लगा खींच खींच के नदी के किनारे तक आने की। Then still trumpeting he pushed me into the water और फिर क्या हुआ? फिर से वो आवाज़ें निकाल रहा था और उसने मुझे पास आते हुए देखा और अपनी तरफ़ पानी में खींच लिया। As I felt into the stream I saw a boy lying flat on the bottom of the river और जैसे ही मैं पानी में गया, मैंने देखा कि बिल्कुल रिवर के नीचे की तरफ़ एक बॉय जो है वो पड़ा हुआ है वहाँ पर। He had not altogether touched bottom but was somehow afloat उसने मतलब उस बॉय ने पूरी तरीके से तो वो नीचे नहीं गया था, मगर वो एक तरह से तैर रहा था पानी में और नीचे की तरफ़ को जा रहा था। I came to the surface of water to take my breath and there Kari was standing फिर मैंने जब करी ने तो खींच लिया था राइटर को पानी में, फिर राइटर एकदम से ऊपर उठा थोड़ी सांस लेने के लिए और फिर उन्होंने वहाँ पे करी को देखा। His feet planted in the sand bank and his trunk stretched out like a hand waiting for mine और उसके जो मतलब फीट थे वो पैरों में दबे हुए थे और उसके हैंड ऐसे थे जैसे कि वो मेरे लिए ही वेट कर रहे हों। I dived down again and pulled the body of the drowning boy to the surface और फिर जो राइटर थे वो नीचे की तरफ़ गए और जो मतलब जो बॉय डूब रहा था उसको अपने साथ ऊपर की तरफ़ लेके आए। और मगर जो राइटर थे वो उनको बहुत ज़्यादा अच्छी स्विमिंग तो आती नहीं थी तो वो बहुत ज़्यादा स्विम नहीं कर पाते थे। और जो करंट था ना मतलब जो बहाव था पानी का, वो ऑलरेडी दूसरी डायरेक्शन में था तो उनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही थी। Seeing us drift by in the current Kari who was usually slow and ponderous suddenly darted down like a hawk and came halfway into the water where I swim him stretch. तो क्या हुआ, करी ने देखा कि जब जो ऑथर हैं और वो जो बॉय है वो डूब रहे हैं तो वैसे तो करी बहुत ज़्यादा स्लो था, मगर जैसे ही करी ने लोगों को डूबते हुए देखा, वो बिल्कुल भागता जैसे हॉक होता है ना, बहुत ही ज़्यादा फास्ट होते हैं, उसकी तरह वो भाग के आया उनको बचाने के लिए। Where I saw him stretch out his trunk again और फिर राइटर ने फिर से देखा कि वो जो ट्रंक है, देखिए ये ट्रंक है, जो सूंड है इसकी, हाथी की, इसने राइटर के गले की तरफ़ उसको बाँध लिया और फिर उसको वहाँ से खींचने लगा। I raised up my hand to catch it and it slipped और फिर राइटर भी उसको मतलब कोशिश कर रहे थे पकड़ने की, मगर वो स्लिप होती जा रही थी। I found myself going under water again but this time I found that the water was not very deep so I sank to the bottom of the river and doubled my feet under me. और फिर मतलब वो नीचे की तरफ़ डूबते जा रहे थे, मगर वो थोड़ी आगे की किनारे के पास को आ गए थे तो उन्हें लगा समझ में आया कि अब जो पानी है वो बहुत ज़्यादा गहरा नहीं है और फिर राइटर ने थोड़ा खड़े होने की कोशिश की। Then suddenly kicked the river bed and so shot upwards like an arrow in spite of the fact that I was holding the drowning boy with my hand. और फिर जैसे ही वो नदी के और किनारे किनारे आते, मतलब किनारे के पास वो आते रहे, तो एकदम से राइटर काफ़ी तेज़ ऊपर की तरफ उठे और जैसे उन्होंने कोई छलांग लगाई हो और वो बिल्कुल किनारे पे पहुँच गए। In spite of the fact that I was, हाँ, as my body rose above the water, I felt a lasso around my neck. और जैसे ही मेरी जो बॉडी है वो ऊपर ऊपर की तरफ आ रही थी, मुझे एक ऐसी रस्सी जैसी चीज़ दिखी जिसके आगे कोई गांठ बंधी हुई हो, इस टाइप की उन्हें रस्सी दिखी अपनी नेक के पास, अपनी गर्दन के पास। This frightened me. I thought some water animal was going to swallow me. और जैसे ही उन्हें लगा कि उनके गले पर कोई चीज़ लिपटी हुई है, वो बहुत ज़्यादा डर गए। उन्हें लगा कि कोई पानी का जो जानवर है वो उनको निगलने वाला है। I heard Kari squealing and I know it was his trunk about my neck. और फिर उन्होंने करी की जो है वो आवाज़ सुनी और फिर उन्हें समझ में आ गया कि जो अराउंड उनकी नेक के पास जो है वो करी का ट्रंक है। और फिर करी ने दोनों को पानी से बाहर निकाल लिया, राइटर को और उस बॉय को। Kari was like a baby. He had to be trained to be good, and if you did not tell him when he was naughty, he was up to more mischief than ever. और करी जो था वो एक बच्चे की तरह था, उसको ट्रेनिंग देनी पड़ती थी कि वो किस तरीके से अच्छा व्यवहार करे, और अगर उसको ये ना बताया जाए तो वो और भी ज़्यादा शैतान हो जाता था और ज़्यादा शैतानियाँ करने लगता था। तो एक बार का वो इंस्टेंस बता रहे हैं कि क्या हुआ, तो जो है ऑथर वो बताते हैं, One day somebody gave him some bananas to eat. एक बार क्या हुआ, किसी ने बनाना खाने के लिए, केले खाने के लिए दे दिए करी को, और करी को वो इतने ज़्यादा पसंद आने लगे, राइप जो पके हुए बनानास थे वो करी को बहुत ज़्यादा पसंद आने लगे। ये जो राइटर थे इनके घर में क्या होता था, इनका जो डाइनिंग रूम था उसमें खिड़की के पास ये लोग फ्रूट्स रख दिया करते थे, और एक दिन सारे के सारे जो बनानास थे वो एकदम से गायब हो गए। और मेरी जो पूरी फैमिली ने, मतलब राइटर कहते हैं, उनकी पूरी फैमिली ने ब्लेम किया उनके घर के जो नौकर थे, सर्वेंट्स थे, कि उन्होंने सारे के सारे फ्रूट्स खा लिए हैं। कुछ दिनों बाद जो फ्रूट्स थे, फल थे सारे, वो फिर से दोबारा से गायब हो गए। इस टाइम क्या हुआ, इस बार सारा ब्लेम राइटर पर पड़ा, और राइटर को तो पता था कि उन्होंने ये नहीं किया है, और ये बात की पेरेंट्स ने उनको डांटा इस बात के लिए, उन पर ब्लेम लगाया कि उन्होंने सारे फ्रूट्स खा लिए हैं। इस बात से वो अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए। फिर क्या हुआ, अगली बार the next time the fruit disappeared, I found a banana all smashed up in Kari's pavilion. और फिर अगली बार जब फिर से फ्रूट्स जो हुए वो गायब हुए, तो फिर राइटर ने देखा बनानास थे करी के पवेलियन में, जहाँ पर करी रहता था वहाँ पर बिल्कुल एक टूटा फूटा सा, बिल्कुल कुचला हुआ सा बनाना उन्होंने देखा। इस ये देख के उनको बड़ा सरप्राइज़ लगा। उन्होंने कभी नहीं देखा था कि करी के जो पवेलियन में कभी फ्रूट्स हों, उन्होंने तो हमेशा ट्विग्स ही देखी थी। फिर एक, फिर नेक्स्ट डे क्या हुआ, जब वो डाइनिंग रूम में अपने बैठे हुए थे राइटर, तब उन्होंने देखा कि जो फ्रूट्स रखे हुए थे टेबल पर, वहाँ पर एक मतलब ऐसे कोई स्नेक जैसी कोई फिगर आ रही हो मतलब जैसे कि कोई स्नेक अंदर की तरफ आ रहा हो और उसने विंडो से क्या किया, जो बनानास थे वो उठाए और वो स्नेक गायब हो गया। और इस बात से जो राइटर को बहुत ज़्यादा डर लगा क्योंकि उन्होंने कभी भी नहीं देखा था कि कोई जो स्नेक यानी कि सांप है वो कभी बनाना भी खाते हो। और ये थॉट ही मतलब उनके लिए बहुत ज़्यादा टेरेबल था कि जो सांप है वो उनके जो फ्रूट्स और बनानास वगैरह ये सब चुरा रहे हैं। फिर जो राइटर थे वो बिल्कुल रूम के बाहर निकल के बहुत ज़्यादा डर में और मतलब काफ़ी ज़्यादा वो घबरा रहे थे। Feeling sure that the snake would come back into the house, eat all the fruit and kill all of us. और उनको इतना डर लग रहा था, वो उन्हें ऐसा लग रहा था कि जो सांप है वो फिर से आएगा, सारे के सारे फ्रूट्स खा जाएगा और हम सबको मतलब घर के जितने भी लोग हैं उन सबको मार भी देगा। और जैसे ही ऑथर जो है वो बाहर निकले, उन्होंने देखा कि kari की जो बैग थी, मतलब kari की बैग आगे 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 बढ़ती जा रही है पवेलियन की तरफ। और इससे क्या हुआ, एंड मतलब उनको लगा कि चलो kari है, मैं उसके पास चले जाता हूँ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे, वो kari से मिलेंगे तो थोड़े वो खुश हो जाएंगे। तो वो kari kari मतलब kari के पीछे भागने लगे, पवेलियन में उसके पहुँच गए तो देखा कि वहाँ पे kari जो थे वो बनाना खा रहा था वो तो। और फिर ये चीज़ देख के एकदम से शौक लग गया ऑथर को कि जितने भी जो बनाना थे ना वो अभी तक जो कौन खा रहा था वो खा रहा था kari, क्योंकि वहाँ पे सारे के सारे बनानास के छिक्कल जो थे वो स्ट्रून थे। स्ट्रून का मतलब होता है फैले हुए थे। He stretched out his trunk and reached for one far away from where he was standing. और फिर उसने क्या किया, kari ने थोड़ा सा आगे को गिरे हुए थे, उसने फिर अपना फिर से ट्रंक निकाला और बड़ा सी ट्रंक करके दूसरे बनाने को उठाने लगे। और फिर तब राइटर को समझ आया कि वो जो स्नेक उन्होंने देखा था वो कोई स्नेक नहीं था, वो तो kari का ट्रंक था। I went to him, pulled him out by his ear and joyously showed my parents that it was Kari and not I that had been eaten all the fruits. फिर क्या हुआ, जो राइटर थे उन्होंने अपने पेरेंट्स को बताया और दिखाया कि सारे के सारे फ्रूट्स जो खा रहा था वो kari था, बल्कि राइटर नहीं था। फिर उन्होंने क्या किया कि kari को काफ़ी ज़्यादा डांट लगाई और फिर क्या होता है, एलिफेंट्स ना अगर उनको डांट दिया जाए तो उनको समझ में आ जाता है कि वो जो काम कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट टाइम से उन्होंने अगर उनको डांट दें तो नेक्स्ट टाइम वो काम नहीं करते। Next time I see you stealing fruits you will be whipped. वो बोलता है कि अगर तुम दोबारा फ्रूट्स को चुराओगे तो हम तुम्हारी पिटाई कर देंगे। He knew that he we were all angry with him, even the servants. His pride was so injured that he never stole another thing from the dining room. और फिर सारे के सारे लोग नज़र मतलब नाराज़ थे, तो ये बात जो है वो kari को समझ आ गई और फिर उसने दोबारा कभी भी कोई भी चीज़ नहीं चुराई डाइनिंग रूम से। और एलिफेंट जो होते हैं वो मतलब एक्सेप्ट करते हैं पनिशमेंट लेना अगर उन्होंने कुछ गलत काम किया होता है, मगर अगर तुम उन्हें बिना किसी रीज़न के पनिश करोगे तो वो इस बात को याद रखेंगे और फिर दोबारा तुमसे बदला ज़रूर लेंगे। एलिफेंट क्या है, must be taught when to sit down, when to walk, when to go fast and when to go slow. और जो एलिफेंट होते हैं उनको बताना पड़ता है कि कब बैठना है, कब चलना है, कब तेज़ चलना है और कब धीरे चलना है।
और आपको उनको एक बच्चे की तरह समझाना होता है। If you say धत and pulled him by the ear he will gradually learn to sit down. अगर आप उसको बोले धत और कान से उसको पकड़ें तो उसको समझ में आ जाएगा कि आप उसको बैठने के लिए कह रहे हैं। सिमिलरली और इसी तरह अगर आप कहेंगे माली और उसकी जो नाक, उसकी जो लंबी सी नाक होती है, उसका ट्रंक उसको आगे की तरफ खींचेंगे तो उसको समझ में आ जाएगा कि माली का मतलब होता है कि उसे चलना है। Kari learned Mali after three lessons. जो करी ने माली है चलना सीखा इस तरीके से, वो तीन बार उसको सिखाना पड़ा तब जा कर के उसने सीखा। But it took him three weeks to learn धत, मगर उसको तीन हफ्ते लगे धत का मतलब समझने के लिए। He was no good at sitting down, वो बैठने में अच्छा नहीं था। And do you know why why an elephant should be taught to sit down. और आपको पता है कि एलिफेंट को क्यों सिखाना पड़ता है बैठने के लिए? क्योंकि वो इतना बड़ा होता जाता है, अगर आपको उसका ख्याल रखना है तो आपको उसको बैठना सिखाना ही होगा। You can, आप उसकी बैक तक तभी पहुँच सकते हो जब वो बैठ पाएगा। It is therefore better to teach him to sit down by saying धत, और ये अच्छा ही होगा कि आप उसको बैठना सिखा दो धत बोलने के, बोल के, क्योंकि हर टाइम आप लेडर तो यूज़ कर नहीं सकते हो। The most difficult thing to teach an elephant is the master call. और सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है एलिफेंट को सिखाना मास्टर कॉल, जो उसको कम से कम जनरली जो टाइम लगता है वो पाँच साल लग जाते हैं उसको मास्टर कॉल को समझने के लिए। मास्टर कॉल जो होती है वो स्ट्रिंग मतलब अजीब सी एक हिसिंग की साउंड होती है, जैसे सांप की जो साउंड होती है वो हिस्क होती है ना, जैसे हिस इस टाइप की साउंड निकालता है जो स्नेक, तो ये वाली जो मास्टर साउंड होती है इसमें हिसिंग होती है, हाउलिंग साउंड होती है, और टाइगर जैसे कि हॉल करता है ना बहुत ज़्यादा डराने के लिए, ऐसी साउंड और स्नेक की साउंड का मिक्सचर होता है, ये कुछ जो मास्टर साउंड होती है। और क्या तुम्हें पता है, and do you know what you expect an elephant to do when you give him a master call. आपको पता है कि मास्टर कॉल से एलिफेंट क्या करते हैं? अगर आप जंगल में कभी खो जाओ तो अगर आपको बाहर निकालना हो तो आप मास्टर कॉल से एलिफेंट को बुला सकते हो और एलिफेंट आ जाता है आपकी मदद करने के लिए। The only thing to do then is to give the master call and at once the elephant pulls down the tree in front of him with his trunk. और जैसे ही आप मास्टर कॉल को देते हैं वो अपने ट्रंक से ट्रीज को हटा देता है। ये जो चीज़ है ये सारे के सारे एनिमल्स को डरा देती है। As the tree comes crashing down monkeys wake from their sleep and run from branch to branch. और जैसे ही ये देखिए जैसे फिगर में दिखाया हुआ है, मास्टर कॉल के बाद जो एलिफेंट है वो ट्रीज़ को हटा देता है। ये चीज़ सारे के सारे जानवरों को डरा देती है और सारे के सारे जानवर वहाँ से भाग जाते हैं। और आप इसको देख सकते हैं उसकी चाँद की रोशनी में, मूनलाइट में। और and you can almost see the stags running in all direction below. और आप जो स्टैग्स होते हैं, डियर टाइप के होते हैं जानवर, उनको भी आप देख सकते हैं इधर उधर भागते हुए जब वो दी जाती है उसको मास्टर, मास्टर कॉल दी जाती है।
You can hear the growl of the tiger in the distance और आप थोड़ी दूरी पर जो टाइगर होती है उसके गुर्राने की आवाज़ भी सुन सकते हैं। इवन ही इज़ फ्राइटेंड उसको भी डर लग जाता है इस बात से जो एलिफेंट कर रहा होता है, पेड़ इधर उधर तोड़ के फेंक रहा होता है। Then the elephant pulls down the next tree and the next and the next. Soon you will find that he has made a road right through the jungle straight to your house. और मास्टर कॉल के बाद वो एक पेड़ के बाद दूसरा पेड़ हटाता जाता है, हटाता जाता है और आपके लिए रास्ता बना देता है कि आप जंगल से लेकर अपने घर तक पहुँच जाओ। तो यहाँ पे हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.